थेंक्यू मेडम, मैं पहली बार बोलने जाए रहा हूँ, मैं सापोर्ट में बोलने जाए रहा हूँ, हम लोग का गॉब्मेंट जो बाजेट पेस किया, आए ठेंस तो अनेरम निल्मला जी एन प्राइम मिनिस्टर जो बोला है, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास वो जितने के लिए बाजित रखा है, और मेरे को लगता है कि हम लोग फ़र नौट हिस्ते आये हैं, अभी भी एक बुकता ने बोला है, हम लोग का जब विश्वास जीता है, मतलब पुरा वर्ड का विश्वास जीता है, ऐसे लगता है, मैडम मैं वो सीट पे आया हूँ, जो यहाँ पका एक मेंबर था, जो प्राइम मिनिस्टर था, दस बर्स, हम लोग को लगा नहीं, दस बर्स, यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर हम लोग दिज़ बर से ज्यादा नौटिज भर्मन कि उसके बाद इसा लगा कि नौटिज का आदमी का मन जिता है और हम लोग अमसुस हुआ कि आइंडिया का मेंस्ट्रीम का सथ हम लोग जोड़े हो पहले सब आदमी कोलते थे नौट नगालें का है मोनीपुर का है तिरपुरा का है पुरा extremist prone area था उसको अभी अटनरेवल प्राइम मिनिस्टर ने उसका ब्रहमन से हम लोग को ऐसा मुस्सिष्वा क्या हम लोग मैंस्टिम से जोड़े हैं और हम लोग भासन में देखा प्राइम मिनिस्टर ने निवर के हो या अधर स्टेश में जब विदेश में तभी नौर्टिस्ट का नाम लेते हैं मैडम मैं यहां जो बोही खता लेके निर्मला जी पूँचे तो वैसा लागा क्या सही में कोई इंडियान आमलों का लेडी एक स्टॉंगेस लेडी आमलों का मिनिस्टर बने और वो पेस किया अनौराग जी भी है उसको भी मैं धन्यवाद करता हूँ और स्मिर्टि जी भी है वो भी बहुत काफी स्ट्रॉंग है यहां पर मिनिस्टर फिर उनको भी हमलों का बात में हमलों का लिख चाहिए जो भी यह निर्मलादी तो वो सिनियर है मैं जो मैडम 30 जो फांडामेंटल गोल्स गोवर्णमेंट ने दिया है उसको बिजनेस फ्रेंडरी बना लने के लिए 30-50 से 25 परशन बिजनेस हाउसेज उसको टार्ण ओभर 400 कोर का जो वेलकम स्टेप से उसको मैं धन्यवाद देता ह हूं उसको लेकर जो होमलोन है जीएस्टी में है जीएस्टी का बात इसे बूलना चाहता हूं मेडम पहले ऐसा था आसाम में हम लोग रिपून बराजी है आसाम में गेटी गेट था एक अरम स्कूज भिहार से लेके 300 के तो पूरा रस्ते पे गेट था भी गेट उट गया उसका कारण से पूरा उहां पर मेहंगाई को दबाव पूरा और मेहंगी कम हो गया और मेरे को लगता है क्या यह जीएस्टी लाके हम लोग का गौंबें जो वान नेशन वान टेक्स का बेवस्ता क्या है वो बहुत अच्छा है रेल्वे का बात बोल रहा है मेडम अभी और पॉर्णा चल का फ्रेंड्स भी है नगल का फ्रेंज भी ए इन लोग का स्टेट में भी इंडिवे जाने का वरौधान क्या है और रेलवे में बढ़ होती भी किया है पैसा हम लोग का वहाँ पर बाबूल लाइनिंग का बैबोस्ता भी है और इतना साल हो गया कभी हम लोग इलेक्टिक टेन देखा नहीं था अभी इलेक्टिक एलेक्टिफिकेशन भी वहां पर हो रहा है मैंडम ये मैं इसलिए बोलना चाहता हूं कि आप बाकी यूपी उधा पुर्देश महारास्टर इसमें तो बहुत आगे है ये फार्स नेशन काउंट्री जैसा है फार्स स्टे कि टाЭ्सरतीफिकेशन मेरा मेरा क्वंसटिक्विंशी में मैं देखा मैं लुकसाबा में था कितना हाजारों घर में बिजली नहीं था या büy लुक्रीatी फिक्व Правशन हो रहा है और जो जगा पर नहीं क्या था उहाँबर बीजली भी कनेक्शन हो रहा है टी मुquisलि नहीं हो बीजलीगा इतना प्रोब्लेम था वो क्लास्टर मीटर लगा के टी गाइडन चलता था। इन लोग का गौर्मेंट ने वो क्लास्टर मीटर लगा दिया था और बिल बहुत जादे थे। अभी सोभाइगों का स्कीम से ये बिल मीटर लगने वाला लग रहा है वहाँ पर का बात बोल रहा है ओइंसी ओइल इंडिया यसे है देने वाला उससे अलग हाट कर प्राइबेट सेक्टर में जब मिलने लगा तो योट लोग का जो योट का जो मन में मायूसी है वो खतम हो जाएगा इसा मेर्गों मैसूस है और ये करने जा रहा है सर जो फाइफ ट्रिलि जीने जो बाज़ेत पिसके इसको शुरुवात है मैं लगता है कि अबाद में ये घीरे धीरे बाढ़ेगा FTI का बात आप लोग डर रहे है FDI FDI को आप हम लोग का भाला करने वाला है मेरे को लगता है क्योंकि हम लोग का पास जो देखा वेपशीन हम लोग का पैसा वला आ आप आप से ना पाद है ये मैं देख रहा हम अग्या आदमी का मन में जब ग्येस मिलते है जो बीजली मिलता है जा पानी का बात बहुत estar do तो इसको इसा लगता है कोई ओफिस में जाने से आदमी मन्थ पसंद्न होके आता है क्या हम लोग को पैसा नहीं देना पड़ता है कम से कम यह तो मोदी जी स्ट्राक्षाल चेंज का बात आप लोग बोले इस ट्राक्षाल चेंज में आ रहा है मैं दोको पता नहीं ऊच्ट्राक्षाल चेंज में लागता है क्या बात अब asleepानि पुले सरह हम लोग का अरसा में आभी पानी बहुत है लेकिन जब पानी चाहिए उस्टे में पानी नहीं होता है मैक्सिममं जगा जो प्लेसेस है वहाँ पर आर्सेनिक नहीं तो आर्सेनिक प्रोनेरिया है अभी इसमें पाइप वाटर बहुत ज़रूरी है जैसे गुजराट में किया है मैं चाहता हूँ क्या पूरा आसाम में और जो जो पानी का संकट है वहाँ पर ये जाए सर मैं एक बात बोता हूँ बाकी तो बहुत है लोगों ने बोला है हमलों का फ्रेंच ने मैं नोटीस पर आता हूँ अभी ये अलिगेशन नोटीस फान का अलिगेशन क्या है बारो हजार कुरो रोपिया और पहले था वहाँ पर 47,000 कुरो अप्रोक्सिमिटली था अभी 59,369 क इसको हाइक किया है वाटर रिसोर्स और रिवार डेवलम्मेंट में जो बोला है उसमें 440 कुरो पहले था 312 कुरो पिछले साल तो अग्रिकल्टर कोपरेटी फार्मार्स वेलफार डबूल किया है वह स्पर भी 12,000 कुरो से ज्यादा पैसा उसको डबूल किया है 6,000 से डोन है और होनारबल प्राइम मिनिस्टर को बोला है आप जानते ही है हार 15 दिन पर कोई ना कोई मिनिस्टर नोर्टिस्ट पोंचते है यह एक नया शुरुआ थे ऐसा नहीं है क्या है वह पोंचना चाहिए मैं नोर्टिस्ट का बात इसलिए बोलना हूं जैसे आप दूसरे जग मैं चाहता हूं क्या जैसे हर घर में बिजली हो बहुत बाकी ही है और ना चल बहुत दूर्गम है अभी और ना चल नागालेन वनिपूर इसमें भी काम बहुत बाकी है यह काम इलेक्टिफिकिशन गेस प्यम वाई जो आभी सर ऐसे जो जो इनलुक बोलते हैं जे मेरा अब राखता ने मैसूद भी हुआ है सब आदमी बोलने लगा है सर एक बात है फिसकल डिविशेट और इंट्रेस रेट इसको आप लोग एकोनोमिस का थियोरी से कैसे बोले पता ने लेकिन यह गौब्मेंट जब शुरू हुआ है हम लोग मोदी जी जब गौब्मेंट अभी प सोचिल सीकूर्टी जो है आईशमन भरत आईशमन भरत इसमें तो भोल रहें है अभी आख मुर बोला जίαने में वह क्रों आघर काम होता है अंधमी का मुद्ध baik होस्पितल जाने से बहुत अनंदित होता है असाम में आट लॉborgड काई को से बिमारी आट बिमारी का वह इंक कि वो बना ही नहीं कभी, कॉराप्शन से वो बंद नहीं बना, किसको मिलता है आई वाई गहर, अभी PMOI गहर जाईए, देखिए PMOI गहर एफोर्डबॉल हाउसिंग कितना अच्छा है, उसको देखने में अच्छा लगता है, अभी PMOI गहर नाया एक दिशा भी दिया है, सर मैं यह और दूसरा एक बात दिहा लेना चाहता हूं, समिती मेडम भी है, फाइनस मिनिस्टर का साथ बात भी हुआ है, हेंलोमेन टैक्स्टाइल का बहुत, हमलों का वहापर बहुत यह है, वहत तो है, मैं चाहता हूं कि हैंलोमेन टैक्स्टाइल, टोरिजीम और रोड्स, इसमें हम लोग का government ज्यादा ध्यान दे और हम लोग का जो विश्वास जीतने का बात पूरा इंडिया में क्या है काई जेगा पर में नहीं सुना कि आप मोदी जी का government ने जो बाजेट पेस किया है accept the opposition बाकी सोब लोग बोला है नहीं हम लोग का रास्ता दिखा है पूरा 5 trillion dollar का बाद जो बोल रहा है वो 10 trillion dollar का बाद आप लोग सोचिए तब इंडिया पूरा आगे जाएगा ये बात आ रहा है हम ज़्यादा नहीं बोलते हुए आसाम में जो जो हम लोग काम लिया है आम में करता हूं मेरे को लगता है प्रभान मंत्री नोरेंडर मुदी जी आसाम से ही रिप्रेजेंट कर रहा है ऐसे मेरे को मैंसुज होता है क्योंकि मैं जो सीट से आया हूं वो पहले वारा पिछले वारा प्राइम मिनिस्टर का सीट से में जीत के आया ऐसा लगता है कभी हम लोग का महां जाते थे स्मिर्थी जी भार मंत्री अभी सेंटरल मिनिस्टर को एसा लग रहा है कि आसाम का हुए मेल है वो पोंच रहा है नोर्टिस में जा रहा है इसलिए मैं मैं चाहता हूँ जो सबका साथ सबका विश्वास यह जीने हुए है हम लोग पूरा कर्मेंट का यह बाजेट जो है इसको सपोर्ट करते हुए फिर मैं उम्मीद रखता हूँ किया यह करांती कारी परिवर्तन लाएगा थेंक्यू सर्